मैं कैलाश पति गोस्वामी, प्रोफेसर हिन्दी विभाग, डी.वी.स्नातकोत्तर महाविद्यालय सिवान। आज स्नातक प्रथम खंड हिंदी प्रतिष्ठा की पत्र संख्या दो पर चर्चा करेंगे। इस पत्र के अंतर्गत रीतिकालीन कवियों का अध्ययन करना है और जैसा कि पिछली कक्षा में रीतिकालीन कवि बिहारी का एक सामान्य परिचय हम लोग देखे थे। जैसा कि हम जानते हैं कि उनका जन्म सन पंद्रह सौ पंचानवे ईस्वी में, विक्रम संवत कहा जाए तो सोलह सौ बावन, ग्वालियर के वसुआ गोविंदपुर नामक स्थान में हुआ था। और जैसा कि पिछली कक्षा में भी चर्चा हुई है कि इनके पिताजी को कुछ लोग आचार्य केशव मानते हैं, वो थे। कुछ लोगों का मानना है कि नहीं, केशव दास के पुत्र थे बिहारी। जो भी हो, इनके पिता का नाम केशव दास ही सटीक जान पड़ता है साक्ष्य के आधार पर। खैर, आज इस कक्षा में हमने उनके जो बीस प्रारंभिक पद दोहों का अध्ययन करना है, उसका सरलार्थ, भावार्थ देखने का प्रयास करते हैं। सबसे जो उनका पहला है तो वह है, मेरी भवबाधा हरो राधा नागरी सोई, जातन की झाई परत श्याम हरुति हरति दूती होई। जैसा कि हम सब जानते हैं, हमारी भारतीय परंपरा में, भारतीय संस्कृति में कोई भी शुभ कार्य जब हम करते हैं तो उसके पूर्व अपने आराध्य देव ईश्वर की आराधना करते हैं, ताकि जो अभिष्ट कार्य है उसमें कोई विघ्न बाधा नहीं हो। कवि बिहारी भी जब दोहों की रचना करते हैं, काव्य की रचना करते हैं, तो सर्वप्रथम ईश्वर की आराधना करते हैं। यहाँ इस दोहों में उनका मानना है, वह राधा कृष्ण को अपना आराध्य देव मानते हैं और वो राधा की आराधना करते हैं कि हे राधा नागरी, आपको सत सत नमन है और इसलिए नमन है कि आप इतने सौभाग्यशाली हैं कि आपकी, आपके गौर वर्ण की परछाई मात्र से आपके सानिध्य में रहने वाले भगवान श्री कृष्ण, जिनका रंग काला है, श्यामला है, वह भी हरे हो जाते हैं, मतलब प्रसन्नचित्त हो जाते हैं। यहाँ जिसके तन की झाई पड़ने से श्याम हरित द्योति हो जाता है, अर्थात हे राधा नागरी, आप मेरी सारी बाधाएं दूर कर दो। दूसरा अर्थ यह भी होता है कि हे वही राधा नागरी जिसके तन की झांकी अर्थात झलक पड़ने से श्री कृष्ण हरे भरे अर्थात प्रसन्न वदन हो जाते हैं, अतः मेरी सब बाधा का हरण कर लो, विघ्न बाधाओं को दूर कर दो। इस तरह से शुरुआत ईश्वर की आराधना से बिहारी करते हैं। उनका जो दूसरा दोहा है, पत्रा ही तिथि पाइया पाइये वा घर के चौपास, नित प्रति पुण्योई रहे आनंद ओप उजास। ध्यान दीजिएगा, आप सीधे बिहारी चले आते हैं नायक नायिका के सौंदर्य वर्णन पर, श्रृंगार रस पर चले आते हैं। यहाँ नायिका की सुंदरता का वर्णन है, जैसा कि विजयपाल सिंह संपादित पुस्तक रीति काव्य संग्रह में दिया हुआ है। कुछ कठिन शब्दों का अर्थ भी दिया हुआ है, जैसे झाई का अर्थ परछाई, झलक का परछाई, झलक ध्यान, हरित द्युति का अर्थ हरे रंग वाला, प्रसन्न निस्तेज, उजास का अर्थ उजाला। इस तरह से कुछ जो कठिन शब्द हैं उनका अर्थ दिया हुआ है, उसका अर्थ दिया हुआ है। उस अर्थ को देखने के बाद दोहे को समझने में आसानी होती है। इस दोहे में बिहारी का मानना है, बिहारी का कहना है कि जहाँ नायिका है, जहाँ पर नायिका रह रही है, उसके शरीर से, उसके मुख से उज्ज्वलता, सुंदरता की इतनी रोशनी है, इतनी तेज उजाला है कि पता ही नहीं चलता है कि पूर्णिमा कब है, अमावस्या कब है। इसलिए कि अहर्निश नायिका के आसपास उजाला ही उजाला रहता है। अतः बिहारी का मानना है कि वहाँ तिथि का ज्ञात करना हो तो दो ही साधन हो सकते हैं। एक तो पतरा, जो पंडित पतरा को देखकर बताएंगे, चूँकि तिथि को ज्ञात करते हैं या तो पतरा से या चाँद से। चाँद हम जब देख लेते हैं पूरा है तो पूर्णिमा है, बिल्कुल नहीं है तो अमावस्या है, कुछ कटा हुआ है तो उसी हिसाब से हम लोग गणना करते हैं, कृष्ण पक्ष और शुक्ल पक्ष के हिसाब से। तो यहाँ बिहारी का मन है कि जहाँ नायिका है वहाँ सिर्फ और सिर्फ पतरा से ही तिथि का ज्ञात कर सकते हैं, तिथि को जान सकते हैं। इसीलिए एक उसके मुख की चमक आभा इतनी तेज है, उसके कारण इतना उजाला है कि उसके चारों ओर उजाला ही उजाला रहता है और कब पूर्णिमा हुआ पता ही नहीं चलता है। अतः जहाँ पर नायिका है उसकी जो उज्ज्वलता है, उसके चेहरे से जो उज्ज्वलता है, धवलता है, चांदनी है, सुंदरता है, चमक है, तेज है, अतः उस जगह सिर्फ और सिर्फ पतरा से ही तिथि का ज्ञात किया जा सकता है। इस तरह से बिहारी नायिका का वर्णन करते हैं। अब आते हैं उनका दूसरा जो दोहा है, तीसरा दोहा, खौरी पनिच भ्रिकुटी धनुष बधिक समरु तजिकानी, हनत तरुण मृग तिलक सर सुरक भाल भरितानी। ध्यान देने वाली बात है कि यहाँ खौरी पनिच का अर्थ है भरितानी। हाँ, खौरी का अर्थ होता है, माफ कीजिएगा, खौरी का अर्थ होता है तिलक के मध्य खुरचा हुआ भाग। जब हम ललाट पर तिलक लगाते हैं तो उसके मध्य जो कुछ खाली रहता है वह खौरी है। और पनिच का अर्थ होता है धनुष की जा। बधिक का अर्थ शिकारी, काणी का अर्थ रुकावट, सुरक भाल का अर्थ नाक पर का तिलक जो भाल की आकृति का होता है, भरतानी का अर्थ भरपूर तान कर। इसका अर्थ होता है कि नायिका के तेवर चढ़ाने पर नायक रीझ कर कहता है। नायिका है वह नायक से शिकायत भरे लहजे में अपने चेहरे की आकृति, मुखाकृति पर अपने भाव को प्रकट करने का प्रयास करती है। तेवर चढ़ी चढ़ा हुआ है तेवर। खौर रूपी पनिच वाले भ्रिकुटी धनुष को भरपूर तान कर मानो कामदेव रूपी वधिक सुरक रूपी भाल वाले तिलक से बिना रोक टोक के तरुण जन रूपी मृगों का शिकार करता है।
अर्थात जैसा कि पहले कहा गया, सुरक भाल का अर्थ नाक पर का तिलक जो भाल की आकृति का हो, भरतानी भरपूर तान कर नायिका के तेवर इस तरह है, मानो भ्रिकुटी धनुष को भरपूर तान कर, चूँकि तेवर चढ़ा हुआ है तो मुख, मुखाकृति से स्पष्ट भाव पैदा हो रहा है। भ्रिकुटी तनी हुई है, मानो वह धनुष बाण हो, उसको भरपूर तान कर कामदेव रूपी बधिक सुरक रूपी भाल वाले तिलक से बिना रोक टोक के तरुण जन रूपी मृगों का शिकार करता हो, युवाओं का, नायक का शिकार करता हो। इनका तीसरा दोहा है, बर जीते सर मैन के, ऐसे जीते मैन, हरिणी के नैनान होते हैं, हरिणी के नैन। यहाँ पर सखी नायक से नायिका के नेत्रों की प्रशंसा करती है। नायिका के नेत्रों की प्रशंसा हो रही है। बर जीते सर मैन के, मैन का अर्थ कामदेव। सखी कहती है कि हे हरि, ये नयन किसका नयन? नायिका के नयन तो हिरणी के नयनों से भी अच्छे हैं। हम जानते हैं कि हिरणी, हिरणों के नयन बड़े ही चंचल होते हैं। ठीक उसी प्रकार जो नायिका के नयन हैं, हिरणी के नयनों से भी अच्छे हैं। इन्होंने तो मदन के वानों को भी वरवस जीत लिया है। मतलब मदन रूपी बाण भी इस हिरणी का शिकार नहीं कर सकता। मैंने तो ऐसे नयन कभी देखे ही नहीं है। मतलब यहाँ सिर्फ नयन की प्रशंसा हो रही है, उसके नेत्रों की प्रशंसा हो रही है, नयन की चर्चा हो रही है, उसकी सुंदरता का वर्णन हो रहा है, सुंदरता की चर्चा हो रही है, उसका बखान हो रहा है। अगला दोहा है, खेलन सिखे अली भले चतुर अहेरी मार, कानन चारी नयन मृग नागर नरनु शिकार।
यहाँ भले का अर्थ भली भांति है, कानन चारी का अर्थ कानों तक विचरने वाले या जंगल में विचरने वाले, अहरी का अर्थ शिकारी। इस दोहा में नायिका की सखी उसके नेत्रों द्वारा नायक के घायल होने का वृत्तांत पर परिहास करती है और कहती है, इस नागर नरनु पद प्रयुक्त करके सामान्यतः कहती है कि तेरे नेत्रों से प्रवीण नरों का शिकार होता है। मतलब नायिका इतनी सुंदर है, उसकी आंखें इतनी मदमस्त है, सुंदर है कि प्रवीण से प्रवीण नर भी शिकार हो जाते हैं, घायल हो जाते हैं। इसलिए नागर नरनु का पद का प्रयोग किया गया है। प्रवीण नरों का शिकार होता है और नायिका अपने सुंदर नेत्रों से, सुंदर नेत्र नेत्र रूपी बाण से प्रवीण नर रूपी हिरण का शिकार आसानी से कर लेती है। और इस तरह से पाठ्य पुस्तक को सामने रखकर उसके कठिन शब्दों का अवलोकन कर अध्ययन किया जा सकता है, उसके अर्थ को समझने का प्रयास किया जा सकता है। आज इतना ही, अगली कक्षा में फिर चर्चा होगी। धन्यवाद।